Hello students, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं चैप्टर biological classification और टॉपिक है three kingdom system of classification. ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि three kingdom system of classification किसने प्रपोज किया था। तो first is proposed by Ernst Haeckel. ठीक है, किसने प्रपोज किया है इसको? ernst haeckel ने प्रपोज किया था। ठीक है, और ernst haeckel ने क्या बताया था कि जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उसको उन्होंने तीन कैटेगरीज में बता दिया। देखो, पहले दो कैटेगरीज तो हमारे पास पहले से ही आ गई थी क्योंकि कैरलस linnaeus ने टू kingdom classification दी थी, तो उन्होंने बताया था एक तो प्लांटे किंगडम, ये हमारे पास पहले से था, दूसरा एनिमेलिया। ठीक है, इन्होंने कौन सा किंगडम ऐड किया है यहाँ पर? यहाँ पर आपको ध्यान देना है थर्ड नंबर पे जो किंगडम ऐड हुआ है that is protista. तो जो थर्ड किंगडम है, ठीक है, वो कौन सा है? प्रोटिस्टा। ये आपको याद रखना है। टू किंगडम्स कौन से थे? Plantae and Animalia. Third one पे आया है, थर्ड नंबर पर आया है Protista and it is proposed by Ernst Haeckel. ठीक है, अब हम देखेंगे प्रोटिस्टा के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स कि प्रोटिस्टा जो ग्रुप है उसके ऑर्गेनिजम्स कैसे होते हैं, कैसे कैसे कैरेक्टर्स वो शो करते हैं। ठीक है, तो प्रोटिस्टा में सबसे पहले आपको याद रखना है कि Protista is a group of unicellular eukaryotes. कैसे ऑर्गेनिज्म मिलेंगे यहाँ पर? Unicellular eukaryotes. So first is group of unicellular, मतलब सेल तो एक ही होगा सिंगल, बट वैसे उनकी जो सेल की ऑर्गेनाइजेशन है वो यूकैरियोटिक होगी। ठीक है, फर्स्ट पॉइंट is clear. उसके बाद आपको देखना है कि जो प्रोटिस्टा के मेंबर्स होते हैं they are mostly aquatic. ठीक है, मोस्टली कैसे होंगे? एक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स होंगे मेंबर्स। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट is कि प्रोटिस्टा के जो मेंबर्स होते हैं उनकी बाउंड्री वेल डिफाइंड नहीं होती। So boundary, boundary not well defined मतलब उनकी जो सेल वॉल है या प्लाज्मा मेम्ब्रेन है वो बहुत ज़्यादा वेल डिफाइंड नहीं होती। Boundary is not well defined. ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पे हम देखेंगे कि कौन-कौन से ऑर्गेनिजम्स इसके अंदर आएंगे। ठीक है, तो ऑर्गेनिजम्स हम यहाँ पे देखेंगे प्रोटिस्टा के अंदर कौन-कौन से ऑर्गेनिजम्स रखे गए थे। तो आपको याद होगा कि टू kingdom classification में मैंने आपको बताया था बैक्टीरिया, एल्गी, फंजाई, diatoms, ये सब प्लांटे किंगडम में रखे गए थे। Three kingdom classification आई थी तो एक नया किंगडम बना था प्रोटिस्टा, और उसमें से, उसमें क्या है, टू किंगडम में से कुछ उठाकर ऑर्गेनिज्म यहाँ पर ऐड कर दिए गए थे। तो कौन-कौन से ऑर्गेनिजम्स हैं? First is fungi, ठीक है। नेक्स्ट इज प्रोटोजोआ, जो कि एनिमल किंगडम में था, उसको उठाकर इसके अंदर डाल दिया प्रोटिस्टा में। Next is algae, next is bacteria, then slime mould, ठीक है। उसके बाद आप देख सकते हो क्लेमाइडोमोनास, क्लोरेला एटसेट्रा। तो यहाँ पर आप ये देखो कि ये जो ऑर्गेनिजम्स हैं इसमें से प्रोटोजोआ एनिमेलिया में था टू किंगडम में, और बाकी सारे किसमें थे, प्लांटे में। तो वहाँ से इनको उठाया प्लांटे किंगडम से और किसमें ऐड कर दिया, प्रोटिस्टा के अंदर, ठीक है, प्रोटिस्टा के अंदर इनको ऐड कर दिया। क्लियर है। इसके बाद हम देखेंगे next very very important point कि जो प्रोटिस्टा के मेंबर्स होते हैं उनका लाइफस्टाइल बहुत ही ज़्यादा डाइवर्स होता है, ठीक है। तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट देखेंगे कि जो प्रोटिस्टा के मेंबर्स हैं they show diverse lifestyle, they have diverse lifestyle, ठीक है, डाइवर्सिटी होती है उनके लाइफस्टाइल में। अब लाइफस्टाइल में क्या डाइवर्सिटी है ये हम यहाँ पर देखेंगे। सबसे पहली डाइवर्सिटी हम देखेंगे लोकोमोशन में, कि they show diversity in locomotion. तो लोकोमोशन में देखो, लोकोमोशन के लिए इनके पास सीलिया होते हैं, ठीक है, स्यूडोपोडिया होते हैं, सीलिया की मदद से भी मूव करते हैं, स्यूडोपोडिया की मदद से भी मूव करते हैं। एंड थर्ड इज इनके पास फ्लैजिला भी होता है। तीन तीन यहाँ पर क्या है, स्ट्रक्चर्स हैं जिनकी हेल्प से ये मूव करेंगे, ठीक है। तो जैसा कि आपको पता होना चाहिए, इनमें सबसे फास्टेस्ट अगर आपसे पूछा जाए, सीलिया, फ्लैजिला, स्यूडोपोडिया में सबसे फास्टेस्ट जो, अ, लोकोमोशन का जो स्ट्रक्चर है वो होता है सीलिया। ये किस में मिलता है ये आपको पता है, paramoecium में मिलते हैं। paramoecium जो है प्रोटोजोआ के अंदर आएगा तो वो भी प्रोटिस्टा के अंदर ही हो गया, ठीक है। स्यूडोपोडिया कहाँ मिलते हैं, अमीबा में। फ्लैजिला कहाँ मिलते हैं, euglena में बोल सकते हो आप, या फिर ट्रिपैनोसोमा, ठीक है, इनमें आपको क्या मिलेगा, योग, अ, फ्लैजिला। तो ये हो गया डाइवर्स लाइफस्टाइल में सबसे पहला लोकोमोशन। नेक्स्ट है कि जो प्रोटिस्टा के मेंबर है they also show diversity in nutrition. Nutrition में भी वो काफ़ी ज़्यादा डाइवर्सिटी शो करते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे देखेंगे सेकंड, सेकंड जो है डाइवर्सिटी इज न्यूट्रिशन में।
So nutrition में देखो उनमें कौन कौन सी न्यूट्रिशन हो सकती है। ऑटोट्रॉफिक हो सकते हैं। ऑटोट्रॉफिक में आपको पता है जो अपना फूड खुद से सिंथेसाइज करेंगे उनको हम ऑटोट्रॉफिक बोलते हैं। नेक्स्ट वो हेटेरोट्रॉफिक हो सकते हैं। हेट्रोट्रॉफिक में देखो फर्दर तीन आ जाती हैं। हेट्रोट्रॉफिक वो हैं जो कि अपना फूड खुद से सिंथेसाइज नहीं करेंगे, वो किसी और पे डिपेंडेंट होते हैं, ठीक है। तो देखो इसमें आ जाएंगे आपका, एक होती है, अ, symbiotic relationship, symbiotic mode of, दूसरी यहाँ पे आप लिख सकते हो पैरासिटिक, और तीसरी हम यहाँ पे लिख सकते हैं सैप्रोफिटिक। तो हेट्रोट्रॉफिक के अंदर ये सब है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे जो मोड होती है थर्ड जो है diversity in nutrition is mixotrophic. Mixotrophic mode होती है। मिक्सोट्रॉफिक का मतलब है दोनों हैं, ऑटोट्रॉफिक भी होंगे और हेटेरोट्रॉफिक भी होंगे, दोनों तरह की न्यूट्रिशन जो है शो करेंगे। और ये जो है इस तरह की न्यूट्रिशन यहाँ पर मिलती है euglena के अंदर। जो euglena है वो मिक्सोट्रॉफिक न्यूट्रिशन शो करता है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है नीट के पेपर में कि कौन सा ऑर्गेनिज्म प्रोटिस्टा में ऐसा है जो कि मिक्सोट्रॉफिक न्यूट्रिशन शो करता है, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि जो प्रोटिस्टा के मेंबर्स हैं वो उनकी डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा है लाइफस्टाइल में, लोकोमोशन अलग-अलग स्ट्रक्चर से कर रहे हैं, न्यूट्रिशन अलग-अलग तरह की शो कर रहे हैं, ठीक है। अब हम यहाँ पे देखेंगे कि what is the major contradiction, major drawback क्या था इस किंगडम का। इसमें ड्रॉबैक ये था मेजर कि देखो हमने पहले ही पढ़ा है कि जो प्रोटिस्टा है it is a group of unicellular eukaryotes, है ना, तो इसमें कोई भी प्रोकैरियोट होना नहीं चाहिए। जबकि जो बैक्टीरिया होता है, यहाँ पे हमने बैक्टीरिया ऐड किया है, बैक्टीरिया कैसा होता है, प्रोकैरियोट्स, तो बैक्टीरिया की जो पोजीशन थी इस किंगडम में वो गलत थी, ठीक है। सो ड्रॉबैक क्या था, पोजीशन ऑफ बैक्टीरिया, और बैक्टीरिया क्या है, प्रोकैरियोट, जबकि ये जो पूरा ग्रुप है ये किसके बारे में है, यूकैरियोट के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो है इसकी मेजर ड्रॉबैक है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन है 3 kingdom classification के बारे में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, कमेंट करिए, ठीक है। और अगर आपको चाहते हो मैं किसी और टॉपिक पे आपके लिए वीडियो बनाऊँ तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। Thank you so much for watching.